नमस्कार, आप देख रहे हैं SBT News. पेश है 15 सितंबर गुरुवार सुबह सवा आठ बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। राजस्थान में लापरवाह वाहन चालकों के खिलाफ एक्शन लेने के लिए ट्रैफिक पुलिस में 25 नई इंटरसेप्टर शामिल होने जा रही है। ये interceptor automatic number plate reader कैमरों के साथ फील्ड में उतरेगी, जो ई चालान को वाहन मालिक के रजिस्टर मोबाइल नंबर पर सेंड कर देगी। एडीजी ट्रैफिक वीके सिंह ने बताया कि नई इंटरसेप्टर के एक्वायर करने का प्रोसीजर शुरू कर दिया गया है। नई इंटरसेप्टर एएनपीआर कैमरों के साथ आएगी, जो ट्रैफिक वायलेशन को रिकॉर्ड करके फोटो और वीडियो को कंट्रोल रूम में भेज देंगे। राजस्थान में अगले साल होने वाले विधानसभा चुनाव और उसके बाद साल 2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव के लिए निर्वाचन आयोग ने तैयारियां शुरू कर दी है। आयोग ने इसके लिए वोटिंग लिस्ट अपडेट करने और नए वोटर आईडी जारी करने का काम शुरू करवा दिया है। इस साल नवंबर से अगले साल जनवरी तक होने वाले इस काम को देखते हुए सरकार ने नवंबर से सभी जिला निर्वाचन अधिकारी और उससे संबंधित अधिकारियों कर्मचारियों के ट्रांसफर पर बैन लगाने का निर्णय किया है। Department of administrative reform and coordination ने वोटर लिस्ट तैयार करने और फोटो सहित वोटर आईडी कार्ड जारी करने के काम को देखते हुए 9 नवंबर से 5 जनवरी तक चुनाव काम से जुड़े सभी अधिकारियों कर्मचारियों के ट्रांसफर पर बैन लगा दिया है। इसमें जिला निर्वाचन अधिकारी के अलावा उप जिला निर्वाचन अधिकारी, उपखंड अधिकारी, बूथ लेवल पर काम करने वाले अधिकारी कर्मचारी शामिल हैं। प्रवर्तन निदेशालय ने बुधवार को मुंबई स्थित कंपनी मैसर्स रक्षा बुलियन और मैसर्स क्लासिक मार्बल्स के चार ठिकानों पर तलाशी पूरी की। जांच एजेंसी ने छापे में इक्यानवे किलो 500 ग्राम सोना और 340 किलो चांदी जब्त की है। इसकी वैल्यू करीब सैंतालीस करोड़ छिहत्तर लाख बताई जा रही है। ईडी के अफसरों ने मैसर्स पारेख एल्यूमिनिक्स लिमिटेड के खिलाफ चल रहे मनी लॉन्ड्रिंग केस में इन ठिकानों पर छापेमारी की थी। राजस्थान में भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो ने अलवर जिले में कार्यालय सहायक अभियंता जयपुर डिस्कॉम टप्पूकड़ा के helper second JSS Husepur Ravi Kumar को आज एक मामले में ग्यारह हजार रुपये की रिश्वत लेते हुए रंगे हाथों गिरफ्तार किया। ब्यूरो के महानिदेशक भगवान लाल सोनी ने बताया कि एसीबी की अलवर इकाई में परिवादी ने शिकायत दर्ज कराई कि घरेलू विद्युत कनेक्शन के इस महीने बिल की अत्यधिक राशि को कम करने एवं मीटर बदलने के एवज में रवि कुमार द्वारा चौदह हजार रुपये की रिश्वत मांगकर परेशान किया जा रहा है। देश की पहली प्राइवेट ट्रेन तेजस एक्सप्रेस में सरकारी कर्मचारी अब निःशुल्क सफर कर सकेंगे। दिवाली से पहले केंद्र सरकार ने अपने कर्मियों को ये महत्वपूर्ण सौगात दी है। इस संबंध में हाल ही में वित्त मंत्रालय के व्यय विभाग ने आदेश जारी किए हैं। इसके बाद से केंद्रीय कर्मियों में खुशी का माहौल है। रेलवे अधिकारियों ने बताया कि केंद्रीय कर्मियों को शताब्दी ट्रेन की माफिक तेजस ट्रेन में भी सफर की सुविधा प्रदान की गई है। हालांकि इसमें वित्त मंत्रालय द्वारा उनके लिए नियम तय किए गए हैं। नियमों के अनुसार वे केंद्रीय कार्मिक तेजस में सफर कर सकेंगे जो किसी सरकारी दौरे पर जा रहे हैं या फिर किसी ट्रेनिंग का हिस्सा बनने जा रहे हैं।
राजस्थान कांग्रेस में गहलोत पायलट गुटबाजी और पार्टी के ही नेताओं के गरमाए बयानों के बीच गोवा राज्य में बड़ी खबर निकलकर सामने आई है। दरअसल गोवा में कांग्रेस पार्टी के आठ विधायकों ने हाथ का साथ छोड़कर कमल थाम लिया है। पार्टी से विधायक स्तर के सीनियर नेताओं की विदाई को कांग्रेस पार्टी के लिए बड़ा झटका माना जा रहा है। गोवा में हुई इस उठापटक को भाजपा के ऑपरेशन लोटस से जोड़कर भी देखा जा रहा है। सुप्रीम कोर्ट में आसाराम का जोधपुर जेल डिस्पेंसरी का फर्जी मेडिकल सर्टिफिकेट पेश कर जमानत हासिल करने के प्रयास के मामले में बुधवार को जोधपुर के सीजीएम कोर्ट में सुनवाई नहीं हो पाई। सीजीएम विक्रम सांखला के अवकाश पर होने के कारण सुनवाई टल गई। वर्ष 2017 में सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले में आसाराम और उसके पैरोकार रवि रॉय वगे के खिलाफ मामला दर्ज कर आदेश दिया था। मुख्य आरोपी वगे व सह आरोपी आसाराम को आरोप सुनाए जाने थे, जो अगली सुनवाई में सुनाए जाएँगे। bikaner के सरदार पटेल मेडिकल college के ग्राउंड पर होने वाले दशहरा कार्यक्रम को लेकर विवाद खड़ा हो गया है। दरअसल college स्टूडेंट्स और लेक्चरर यहां रावण दहन कार्यक्रम का विरोध कर रहे हैं, क्योंकि पिछले कुछ सालों में यहां जबरदस्त हरियाली की गई है। स्टूडेंट्स और लेक्चरर को डर है कि college मैदान में दशहरा कार्यक्रम होने से पौधों को नुकसान होगा। कोरोना के कारण दो साल से दशहरा पर रावण दहन नहीं हुआ था। इस बीच college मैदान पर जमकर हरियाली की गई। जोधपुर के जिला कलेक्टर हिमांशु गुप्ता ने बुधवार को शहर में खतरनाक पुलिया चौराहा से लेकर सरदारपुरा सी रोड के बीच हो रहे सड़क निर्माण कार्य का निरीक्षण किया। इस दौरान जिला कलेक्टर ने सड़क निर्माण कार्य के अतिरिक्त वर्कमैनशिप यानी सड़कों को आकर्षक बनाने के लिए बेहतर तकनीक के साथ कारीगरी पर कार्य करने के निर्देश दिए। राजस्थान के विद्युत उपभोक्ताओं को अब सात हजार चार सौ अड़तीस करोड़ रुपए का करंट लगेगा। अडानी पावर के चर्चित कोयला भुगतान मामले में बिजली वितरण कंपनियां अब उपभोक्ताओं को पाँच साल तक सात पैसे प्रति यूनिट और वसूलेगी। संभवतः अगले माह की बिलिंग से वसूली शुरू होगी। इसका सीधा असर एक करोड़ सैंतालीस लाख उपभोक्ता के जरिए सभी प्रदेशवासियों पर पड़ेगा। गंभीर ये है कि इसमें चार हजार तीन सौ नब्बे करोड़ रुपए तो केवल ब्याज ही हैं, जिसके लिए जिम्मेदार अफसर हैं। राज्य विद्युत विनियामक आयोग ने डिस्कॉम्स की याचिका पर यह आदेश दिया है। जोधपुर में पुलिस लाइन स्थित सरदार पटेल सभागार में बुधवार को पुलिस कमिश्नर रविदत्त गौड़ ने दोनों जिलों के पूर्व और पश्चिम के अधिकारियों की बैठक ली और कमिश्नरेट में हो रहे अपराधों की समीक्षा की। उन्होंने कमिश्नरेट के सभी थानों के अपराध संबंधी रिकॉर्ड पर चर्चा की। बैठक की अध्यक्षता करते हुए पुलिस कमिश्नर रविदत्त गौड़ ने कहा कि अपराधों पर रोक लगाने और अपराधियों की धरपकड़ के लिए आमजन का सहयोग लिया जाए, आमजन को जागरूक किया जाए और उनकी शिकायतों का त्वरित निराकरण हो। किसान संघर्ष समिति सुमेरपुर आहोर की ओर से सुमेरपुर से निकाली गई जवाई जल पदयात्रा बुधवार को ढोल नगाड़ों के साथ पाली पहुंची। यात्रा में शामिल हजारों किसानों ने कलेक्ट्रेट के बाहर प्रदर्शन कर पेयजल समस्या का स्थायी समाधान करने के साथ जवाई बांध कमांड क्षेत्र के किसानों को उनके हक का पानी देने की मांग की। अध्यक्ष जयेंद्र सिंह गलथनी के नेतृत्व में जिला कलेक्टर को मुख्यमंत्री के नाम ज्ञापन सौंपा।
फील्ड मार्शल सैम मानेकशॉ के जीवन पर बन रही फ़िल्म सैम बहादुर की शूटिंग जोधपुर के उमेद भवन पैलेस में होगी। इस शूटिंग में हिस्सा लेने के लिए बुधवार को अभिनेता विकी कौशल और अभिनेत्री फातिमा सना शेख जोधपुर पहुँचे। फ़िल्म में फातिमा पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी की भूमिका निभाएँगी, वहीं विकी कौशल पूर्व सेनाध्यक्ष सैम मानेकशॉ का किरदार निभाएँगे। इस फ़िल्म का निर्देशन मेघना गुलजार कर रही हैं। सवाई माधोपुर के रणथंभौर सहित प्रदेश के सभी टाइगर रिजर्व व लेपर्ड रिजर्व में सरकार व वन विभाग की ओर से आगामी पर्यटन सत्र से फुल डे व हाफ डे सफारी को बंद कर दिया गया है। ऐसे में वन विभाग की ओर से साइट पर भी फुल डे व हाफ डे सफारी की बुकिंग करना बंद कर दिया गया है। लेकिन वन विभाग की ओर से पूर्व में आगामी सत्र के लिए की गई ऑनलाइन एडवांस बुकिंग की राशि के रिफंड के संबंध में अब तक कोई निर्देश जारी नहीं किए गए हैं। ऐसे में अब तक फुल व हाफ डे सफारी की एडवांस बुकिंग की राशि के रिफंड को लेकर ट्रेवल एजेंट, पर्यटन व्यवसायियों और पर्यटकों में असमंजस की स्थिति बनी हुई है। जोधपुर का बरकतुल्ला खान स्टेडियम दो दशक बाद पहली बार शीर्ष अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट सितारों की मेजबानी करने के लिए तैयार है। इसे लीजेंड्स लीग क्रिकेट के दूसरे संस्करण के लिए 30 सितंबर से 2 अक्टूबर तक होने वाले तीन मैचों के आयोजन के लिए मेजबान के तौर पर चुना गया है। इनमें पहला मैच 30 सितंबर को, दूसरा मैच 1 अक्टूबर को और तीसरा मैच 2 अक्टूबर को होगा। खास बात यह है कि काफी लंबे समय बाद वीरेंद्र सहवाग समेत हरभजन सिंह, गौतम गंभीर, ब्रेट ली और डेनियल विटोरी जैसे खिलाड़ी जोधपुर के बरकतुल्ला खान स्टेडियम में दिखेंगे। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।
अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महत्वपूर्ण खबरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।